आप सुन रहे हैं Aaj Tak Radio.
नमस्कार, चार बजे की खास खास खबरों के साथ मैं माधुरी। केंद्र सरकार ने आज मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय कर दिया है। ये फैसला केंद्रीय कैबिनेट की बैठक के दौरान लिया गया। इस बैठक के दौरान नई शिक्षा नीति को भी मंजूरी दे दी गई है। अब पूरे हायर एजुकेशन क्षेत्र के लिए एक ही रेगुलेटरी बॉडी होगी। सरकार का कहना है कि इससे शिक्षा क्षेत्र में अव्यवस्था को खत्म किया जा सकेगा। इसके बारे में विस्तृत जानकारी सरकार की ओर से आज होने वाली कैबिनेट ब्रीफिंग में दी जाएगी। भारतीय वायुसेना के लिए एक बड़ी मजबूती के तौर पर जिस लड़ाकू विमान का इंतजार था, वो राफेल विमान आज भारत पहुंच चुका है। अंबाला एयरबेस पर राफेल विमान की सुरक्षित लैंडिंग हो चुकी है। भारत और फ्रांस के बीच हुए सौदे के तहत राफेल लड़ाकू विमान की पहली खेप आज भारत के अंबाला में पहुंच चुकी है। इन्हें रिसीव करने के लिए खुद वायुसेना प्रमुख air chief marshal R K S Bhadauria मौजूद रहे। अंबाला एयरबेस से सटे चार गांवों में धारा एक सौ चौवालीस लगा दी गई है। यहाँ आधिकारिक फोटोग्राफी से अलग फोटो खींचने पर रोक लगाई गई है। अयोध्या में राम जन्मभूमि पर भव्य मंदिर बनाने की तैयारियों के बीच अयोध्या के रौनाही में मिली पाँच एकड़ जमीन पर मुस्लिम पक्ष भी जल्द ही मस्जिद का निर्माण शुरू कर सकता है। सुन्नी वक्फ बोर्ड इसके लिए पंद्रह दिनों में ट्रस्ट का ऐलान कर सकता है। ट्रस्ट के गठन के बाद मस्जिद निर्माण की रूपरेखा तय होगी। सुन्नी वक्फ बोर्ड का कार्यालय कुछ समय पहले खत्म हो गया था, लेकिन सरकार ने छह महीने के लिए इसे बढ़ा दिया था। बोर्ड इस बढ़े हुए कार्यकाल में अयोध्या में मिली पाँच एकड़ जमीन पर मस्जिद निर्माण का कार्य शुरू कर देना चाहता है। उसने इसकी कवायद तेज कर दी है। राम मंदिर भूमि पूजन को कवर करने वाले टीवी चैनलों को अयोध्या जिला प्रशासन ने निर्देश दिया है कि उन्हें लिखित में देना होगा कि वो किसी डिबेट के लिए विवादित पक्षकार को नहीं बुलाएंगे। साथ ही उन्हें ये भी सुनिश्चित करना होगा कि वो किसी धर्म, समुदाय या किसी व्यक्ति विशेष पर टिप्पणी नहीं करेंगे। अंडरटेकिंग का जो फॉर्मेट जिला प्रशासन ने तैयार किया है, उसके मुताबिक अगर टीवी चैनल की वजह से कोई लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति बनती है तो उन चैनलों के प्रमुखों को इसका जिम्मेदार ठहराया जाएगा। बिहार में एक बार फिर लॉकडाउन की डेट बढ़ा दी गई है। पहले इकतीस जुलाई तक के लिए लॉकडाउन लगाया गया था, लेकिन अब इसे सोलह दिनों के लिए बढ़ा दिया गया है, यानी अब सोलह अगस्त तक लॉकडाउन रहेगा। इसको लेकर सरकारी अधिसूचना जारी कर दी गई है। गौरतलब है कि बिहार में corona का ग्राफ बहुत तेजी से बढ़ रहा है। बुधवार को स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी ताज़ा अपडेट के मुताबिक राज्य में दो हज़ार तीन सौ अट्ठाईस लोग corona पॉजिटिव मिले हैं। इसके साथ ही राज्य में corona संक्रमितों की संख्या पैंतालीस हजार नौ सौ उन्नीस हो गई है।
जम्मू कश्मीर के बांदीपोरा में पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए आतंकियों की सहायता करने के आरोप में तीन लोगों को गिरफ्तार किया है। तीनों की पहचान कर ली गई है। जांच के मुताबिक तीनों आरोपी बांदीपोरा जिले में सक्रिय आतंकवादियों को कई तरह की रसद सहायता प्रदान करते थे, साथ ही तमाम देश विरोधी गतिविधियों में भी शामिल थे। गिरफ्तार किए गए तीन आरोपियों के घर से कई आपत्तिजनक सामग्रियां बरामद की गई हैं। मामले में आगे की जांच की जा रही है। ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने आज भुवनेश्वर के कैपिटल अस्पताल में देश के दूसरे प्लाज्मा बैंक का उद्घाटन किया। मुख्यमंत्री पटनायक ने प्लाज्मा दान देने वालों के लिए एक वेब पोर्टल भी लॉन्च किया है। इसके माध्यम से कोविड नाइन्टीन को मात देकर ठीक होने वाले लोग खुद को पंजीकृत करने के बाद प्लाज्मा दान कर सकते हैं। ईरान ने एक सैन्य अभ्यास के दौरान होर्मुज की खाड़ी में एक डमी अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर को मिसाइल से उड़ा दिया। ईरान की ये मॉक ड्रिल इतनी खतरनाक थी कि अमेरिकी सेना को अपने दो बेस अलर्ट पर करने पड़े। अमेरिकी नेवी ने ईरान के इस बर्ताव को गैर जिम्मेदाराना और दुस्साहस भरा बताया है और आलोचना की है। अमेरिकी नौसेना ने कहा है कि ये ईरान की डराने धमकाने की कोशिश है। दुनिया भर में ईरान की इस कार्रवाई को अमेरिका को सख्त संदेश देने के तौर पर देखा जा रहा है। दुनिया भर के मुसलमानों की सबसे पवित्र धार्मिक हज यात्रा आज से शुरू हो गई है। corona संकट के कारण सऊदी अरब सरकार ने इस बार हज यात्रा के लिए बहुत कम लोगों को इजाजत दी है। सऊदी अरब ने महामारी को रोकने की कोशिशों के मद्देनजर विदेशों से आने वाले मुसलमानों के मक्का जाने पर पाबंदी लगा दी है। देश के कई हिस्सों में बारिश का कहर लगातार जारी है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने बताया कि पंजाब, हरियाणा, delhi में आज तेज बारिश होगी और रात के समय बारिश की रफ्तार और ज्यादा तेज हो सकती है। delhi में अगले चौबीस घंटे में मध्यम से तेज बारिश होने के आसार हैं। साथ ही केरल के कोट्टयम में भारी बारिश के कारण मौसम विभाग ने जिले के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। तो ये थे चार बजे के खास खास समाचार। इजाजत दीजिए, नमस्कार।
खबरों की हलचल और देश विदेश का मिजाज आप सुन रहे हैं Aaj Tak Radio.